बच्चों, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं किस प्रकार से हमने कैंडल बनाकर डिस्प्ले किया है। आप भी किसी विशेष अवसर पर, शादी में, त्यौहार पर या आपके बर्थडे पर इस प्रकार का डेकोरेशन आप डाइनिंग टेबल के आसपास या छोटे रूप में डाइनिंग टेबल पर या आप बड़ा जब अवसर हो तो बड़े आप आँगन में भी कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है कि हम अभी जीसस क्रिस्ट का जन्मदिन, जीसस का जन्मदिन बनाने वाले हैं तो हमने स्कूल में इस प्रकार का डेकोरेशन किया है। तो बच्चों आइए इस प्रकार के डेकोरेशन सिखाने के लिए मैं आपको सबसे पहले candle making सिखाऊंगी। तो ये
कैंडल बनाने के लिए बच्चों मार्केट में पैराफिन वैक्स के अलावा भी कई प्रकार के वैक्स मिलते हैं और कलरफुल बनाने के लिए कलर्स है, साथ ही कैंडल वैक्स जो कि तैयार भी मिलते हैं, वो कुछ इस प्रकार से मिलते हैं। उन्हें आपके टूल में या सांचे में इस प्रकार से फिक्स कर दिया जाता है। उसके पश्चात कुछ इस तरह से लगाकर उसमें आपका जो वैक्स होता है भर दिया जाता है। आप चाहे इसे दीपक में, ढक्कन में या मार्केट से बने टूल में भी यूज़ कर सकते हैं।
बच्चों, आप देख रहे हैं मोम का कई वेस्ट मेरे पास रखा हुआ था, जैसे ये कैंडल जो यूज़ की जा चुकी है, कुछ मोमबत्तियाँ जो यूज़ करके अब ख़राब हो चुकी हैं, साथ ही कुछ मोम कलर कलरफुल टुकड़े उनके रखे हुए हैं। उसके बाद आप जानते हैं बच्चों, इस प्रकार की मोमबत्तियाँ जो सांचे से बनी हुई मिलती हैं वो अब मेरे पास डैमेज हो चुकी हैं। इन सब का उपयोग करके मैं आपको मोमबत्ती बनाना सिखाना। वैसे तो मोम में कलर डालने के लिए मार्केट में मिलते हैं, पर हमारे पास कलरफुल ये टुकड़े हैं तो यही हमारे कलर का काम करेंगे। हम मटेरियल में इन्हीं कलरों को डाल देंगे। हीटर में इस प्रकार से रखा है, आप गैस पर भी हीट कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह पिघल रहा है मोम। अब इन सबको मैंने इस जार में, इसी के जार में इकट्ठा कर लिया है। यह देखो,
आप ध्यान रखिएगा यह कार्य आप पेरेंट्स की उपस्थिति में ही करेंगे। अब इधर आपका विक्स गर्म हो चुका है, इसमें आप कलर डाल सकते हैं। कलर गंदा हो तो उसको छील के साफ कर लें।
अब इस प्रकार के मोटे धागे से
एक लकड़ी या तार के सहारे धागे का टुकड़ा बांधें
और उसके बाद इस तरह रख के उसमें कलर भर दें। कलर फिलिंग के बाद आप चाहें तो उसमें चमक डाल सकते हैं।
वैक्स के अधिक गर्म हो जाने पर सांचे के नीचे कार्डबोर्ड का टुकड़ा अवश्य रखें। अब इस वैक्स में मैं नया कलर ऐड कर रही हूँ।
आप धागा उसमें लगाएं तो वह ऊपर न तैरे, एक भाग उसका डूबे और एक छोर ऊपर रहे, इस तरह से।
येलो कलर देखिए मैंने ग्लास में फिल किया था। अब जो मेरा रेड लिक्विड हो रहा है कुछ ठंडा होने पर इसमें डाल दूंगी।
ताकि यह मिक्स ना हो। और वैक्स का ब्लू कलर का मिश्रण बनाना है, इसलिए मैंने पॉट को अच्छे से साफ़ कर लिया है। यह देखिए, जो कैंडल यूज़ की हुई थी, बीच का जो ब्लॉक खाली था, उसमें हमने कलर फिल किया तो किस तरह से दो कलर में हमारा कैंडल तैयार हो रहा है। अब इसमें हम थ्रेड ऐड कर देंगे कुछ इस तरह। लास्ट में हमने येलो, रेड और ब्लू कलर के लेयर बना आप देख रहे हैं किस प्रकार से बनाई गई हैं। इस प्रकार से कई तरह से आप लेयर वाली कैंडल्स बना सकते हैं। अब हम ग्रीन कलर को इन यूज़ की हुई कैंडल में फिर फिल कर रहे हैं। देखिए किस तरह मल्टी कलर की कैंडल्स बन रही है। अब मैं आपको इस सिलिकॉन सांचे में किस प्रकार से हम कैंडल बनाएंगे बताऊंगी। तो देखिए, इसको अच्छी तरह से साफ करने के बाद इसमें जिस कलर का फ्रूट है उस कलर का वैक्स बनाते जाएं और डालते जाएं। यह देखिए, ग्रेप्स में ग्रीन और इसी प्रकार से रेड एप्पल में भरा है। याद रखें, कलर बदलते समय आप अपने पॉट को साफ अवश्य करें। अब मैं आपको मार्केट में मिलने वाले वैक्स को मेल्ट करके बताती हूँ। यह कुछ इस प्रकार का बुरा दिखेगा, परंतु जब लिक्विड फॉर्म में आता है तो ट्रांसपेरेंट होता है। यह देखिए, अब इसमें मैंने येलो कलर फिल किया है, जिसे मैं बनानाज में फिल कर दूंगी। ये प्रोसेस, लेयर बनाने की प्रोसेस भी आप देख चुके हैं। पहले मैंने ग्लास में येलो फिल किया था, कुछ ठंडा होने पर रेड, कुछ ठंडा वाला वैक्स फिल किया था, उसके बाद ब्लू। यानी आप स्टेप समझ चुके हैं, एक लेयर के बाद दूसरे लेयर में दोनों तरफ से वैक्स का अधिक गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो मेल्ट हो जाएगा। अगर आपके पास सांचे नहीं है तो किसी प्रकार के ढक्कन का यूज़ कर सकते हैं, परंतु वो ढक्कन अगर मेटल के होंगे तो काफ़ी उपयोगी होंगे। अब आप मेटल वाले पॉट में भी देखें किस प्रकार से हम केक बनाएंगे। यह ग्रीन कलर जो कुछ सूख चुका है, अब हम इसमें कम गर्म वाला ऑरेंज कलर का जो वैक्स है हम उसको फिल करेंगे। देखिए इस तरह। और सूखने के बाद गर्म पानी में इस आ, को रखकर हम बाहर जब निकालेंगे तो केक मल्टी कलर का दिखाई देगा। देखिए कुछ इस प्रकार से, जैसा ये वही मोम के केक हैं जो सिलिकॉन सांचों में हमने डाले थे, जो इस प्रकार के बन चुके हैं। बाद में इनमें सुई की सहायता से थ्रेड डाला जाएगा। अब देखिए डेकोरेशन किस प्रकार से कर सकते हैं। मार्केट में जो डायमंड मिलते हैं उन्हें अपने मनपसंद तरीके से आप इन कैंडल्स को सजा लीजिए। अगर कैंडल्स को फ्लोट करना है तो फोम की शीटों को आप मनपसंद चाहे ड्राइंग कर लें, उसके पश्चात उसे कट कर लें, अपनी सुविधा से डिज़ाइन में अरेंज करके उन्हें डेकोरेट करें।
उम्मीद है आपको यह डेकोरेशन पसंद आया होगा। आप भी इस तरह घर पर डिस्प्ले करेंगे पेरेंट्स को और हमें गौरवान्वित करेंगे और इस प्रकार से डेकोरेशन करके उसका व्यू हम तक पहुंचाएं। Thank you.